Hi friends, K Home's Cooking में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे मावा गुलाब जामुन रेसिपी। ये बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करना,
आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी।
तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए मावा गुलाब जामुन रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने गैस पे कढ़ाई रख दी थी। तो कढ़ाई में हमने दो छोटी कटोरी आटा डाल दिया है। आटा को हमें धीमी आंच पर एक से दो मिनट के लिए भून लेना है। फ्रेंड्स, आपको गैस को तेज़ नहीं रखना है, नहीं तो आटा जल जाएगा। एक से दो मिनट हो गए हैं, आटा हमारा भुन गया है, तो हम गैस को बंद कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे आटा को थाली में डाल दिया है ताकि जो आटा है ठंडा हो जाए। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने थाली ले ली है। थाली में हम एक छोटी कटोरी भुना हुआ आटा डाल देंगे। एक छोटी कटोरी आटा हमने बचा लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स, हमने बड़ी कटोरी से एक कटोरी मावा लिया है, मावा को हम डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच हमने इलायची पाउडर लिया है। आधी चम्मच से कम हमने बेकिंग पाउडर लिया है। तो हम चारों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे दोनों हाथों से। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने मिक्स कर लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स, हमने एक छोटे गिलास से पानी लिया है, तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी करके डालेंगे। और हमें यहाँ पे नरम आटा लगाना है, हमें ज़्यादा टाइट आटा नहीं लगाना है। एक गिलास पानी लग गया है, तो यहाँ पे हमने दूसरी गिलास से एक गिलास पानी और ले लिया था। तो हम हथेली की सहायता से आटे को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने आटा लगा के तैयार कर लिया है। तो एक कटोरी आटा बच गया है। आटा हमने लगा कर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे हम आटा को ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स, हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हम डेढ़ बड़ी कटोरी चीनी डाल देंगे। हमने चीनी को डाल दिया है। चीनी डालने के बाद यहाँ पे हम डेढ़ बड़ी कटोरी पानी डालेंगे। चीनी को हम चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, एक से दो मिनट के बाद चाशनी में उबाल आ गया है। फ्रेंड्स, हमें चाशनी को 10 मिनट के लिए पका लेना है तेज़ आंच पर। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने चाशनी में छोटी चम्मच से आधी चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है। थोड़ी सी हमने केसर ली है, तो केसर को डाल देंगे। केसर से चाशनी है उसमें अच्छा कलर आएगा।
हम मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स चाशनी को उबलते हुए, फ्रेंड्स हमें चाशनी को उबालते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। तो अभी हमें पाँच मिनट और उबालना है। दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं। आटा फूल गया है, आप देख सकते हैं। तो हम हाथ से अच्छे से मीट लेंगे आटे को। यहाँ पे हमने आधा चम्मच रिफाइंड तेल लगा दिया है आटे में। उसके बाद फ्रेंड्स हमें आटा की सबसे पहले दो बड़ी सी लोइयाँ तोड़नी है। आटा को हम लंबा लंबा करके गुलाब जामुन की लोइयों को तोड़ लेंगे। आप अपने हिसाब से तोड़ लें, बड़ा या छोटा। तो फ्रेंड्स हमने एक लोई ली है, गोल करके हम गुलाब जामुन का शेप बना लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने दो से तीन गुलाब जामुन बना के तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। इन गुलाब जामुनों में हमने अंदर से कुछ भी नहीं भरा है। फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो इस तरीके से अंदर किशमिश या फिर कटे हुए बादाम भर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने थोड़े से बादाम को बीच में भर दिया है। अच्छे से बंद कर देना है आपको ताकि फटे ना। और हम गुलाब जामुन को गोल कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे चाशनी को देख सकते हैं, दस मिनट हो गए हैं। चाशनी है वो परफेक्ट बनकर तैयार हो गई है। तो कलर कितना परफेक्ट आ गया है चाशनी में। गैस को हम बंद कर देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे हमने आधे गुलाब जामुनों को बनाकर तैयार कर लिया है, आधे हम अभी बना लेंगे। फ्रेंड्स हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हमने रिफाइंड तेल को डाल दिया है। तेल गरम हो जाने के बाद हम एक एक करके गुलाब जामुनों को डाल देंगे तेल में। फ्रेंड्स हमें गुलाब जामुनों को धीमी आंच पर सेकना है। तो गुलाब जामुनों को सेकने में चार से पाँच मिनट लगेंगे, क्योंकि हम गुलाब जामुनों को धीमी आंच पर सेक रहे हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स चार से पाँच मिनट हो गए हैं, गुलाब जामुन सिक कर तैयार हो गए हैं। कितना परफेक्ट कलर आया है। तो गुलाब जामुनों को हम छलनी पे निकाल लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाए। फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें सारे गुलाब जामुनों को सेंक लेना है। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से हम सारे गुलाब जामुनों को सेंक लेते हैं।
यहाँ पे फ्रेंड्स हमने सारे गुलाब जामुनों को सेक कर तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने गुलाब जामुन को प्लेट में निकाल लिया है। फ्रेंड्स यहाँ पे हमने एक अगरबत्ती की तीली ले ली है। अगरबत्ती की तीली से फ्रेंड्स हमें गुलाब जामुन को दो से तीन बार छेद देना है। इसी तरीके से हम सारे गुलाब जामुन को छेद देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं।
फ्रेंड्स हमें गुलाब जामुन को गरम गरम चाशनी में गरम गरम गुलाब जामुन डाल देने हैं। फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें सारे गुलाब जामुनों को चाशनी में डाल देना है। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे सारे गुलाब जामुनों को डाल दिया है। तो हम करछली की सहायता से दबा देंगे। गुलाब जामुनों को हमें आधा घंटे से एक घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देना है। आधा घंटा से एक घंटा हो गया है, आप देख सकते हैं गुलाब जामुन का कितना परफेक्ट कलर आ गया है।
आपको दिखने में ही लग रहा होगा कि गुलाब जामुन वो कितने सॉफ्ट बने हैं। तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं खाने में। अगर आपको Mawa Gulab Jamun Racipe पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल K Home's Cooking को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।